यह एंट्रेंस है यहां से एंट्री होगी वेलकम टू मैं चैनल वंडर लस्ट आप वैसे तो बहुत सारे मंदिर गए होंगे लेकिन मैं आज एक ऐसे मंदिर आया हूं जहां पर कोई मूर्ती नहीं है और जहां पर किसी भी धर्म के कोई भी लोग आ सकते हैं इसका नाम है लोटस टेंपल जिसको हिंदी में बाही मंदि मंदिर का शेप लोटस या कमल के रूप में बनाया गया है वह इसलिए है क्योंकि कमल जो है बहुत सारे धर्मों में यूज होता है लोटस टेंपल को 1986 में बनवाया गया था इसको बनने में पूरे 10 साल का समय लगा था जिसमें 800 वर्कर्स की टीम लगी थी कि पूरा लोटस टेंपल वाइट मार्बल से बनवाया गया है और जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं यह जो फूल है कमल का आदा खिला हुआ बनाया गया है और इसकी जो पतिया है जिनको पंखुडिया कहते हैं इसमें 27 पंखुडिया है लोटस टेंपल की हाइट 111 फीट लोटस टेंपल के अंदर एक हॉल है जहां पर सभी लोग बैठके प्रातना करते हैं उसके अंदर फोटोग्राफिय वीडियोग्राफिय अलाव mniej है तो वहां पर मैं केमरा नहीं लजा पाया उसहौल की कैपिसिटी पच्चिस सो लोगों की है तो वहां पे पच्चिस सो लोग बैट करके एक साथ प्रातना कर सकते हैं इस हॉल में इंट्रेंस के आलग अलग है मैं आपको बताता हूं टैमिंग क्या ग्राइबं आप आ सकते हैं और और सर्दियों में यहाँ पैस hizo कलल दो प्री है तो यहाँ पे एंट्री का कोई名श्च नहीं लगता है झाल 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 यहीं तक लोटस टेंपल आने के लिए आपको नेरू प्लेस मेट्र स्टेशन आना होगा वहाँ से लगबग एक किलोमीटर दूर है आप आप आटो ले सकते हैं पैदल भी आ सकते हैं मैं तो पैदली प्रिफर करता हूं इसलिए मैं पैदली आया हूं लोटस टेंपल के फ्रेंड्स से फोटोग्राफिय अलाव नहीं है कि वीडियो में नहीं शूट कर सकते हैं तो मुझसे का गया है कि मैं इसके पीछे जाकर वीडियो शूट कर सकता हूं इसके पीछे ही जा रहा हूं कि वीडियो में इसके पीडियोग आया हूं कि वीडियो में इसके पीडियो शूट कर सकते हैं तो में इसके पीडियोग आया हूं लोटस टेंपल के चारों तरफ चोटे चोटे गार्डन से यहां बहुत सारे सुन्दर सुन्दर फूल और पेड़ पौदे लगाए गए हैं पीडियोग एक पीडियोग आया हूं कि आया हूं स अर्शाश प्रची अर्शाश भ्रची से अर्शाश प्रची की खोश्त अर्या गburst झाल झाल दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें अगर आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट करें और अगर चाते हैं कि आपके दोस्त भी मेरे वीडियो को देखें तो शेर करें और मेरे चैनल वर्णलस को सब्सक्राइब करें और अगर आप बैल आइकन को प्रेस करेंगे तो जब भी मैं कोई वीडियो पोस्ट करूँगा तो आपको सबसे पहले दिखाई देगा और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे दूसरे वीडियो भी ज़रूर देखें